वीदा पिपिल या हम भारत के लोग जैसा आजकल आप देख रहे हैं कि चारों तरफ वीदा पिपल की पोस्ट या वी के नाम से जो एक पीले और एक लाल रंकी पोस्ट आ रही हैं या एक लोगो आ रहा है तो अधिक्तर लोगों के मन में जिग्यासा है कि वीदा पिपल है क्या तरसल भारत के समविधान की पहली लाइन है वीदा पिपल हम भारत के लोग तो हम भारत के लोग हैं यहां जितने भी ये लोग खटे हो रहे हैं और जो लोग लगातार लगातार आपको ये कह रहे हैं कि ये वीदा पीपल है तो समझे के वीदा पीपल बेसिकली करता क्या है है क्या और किसलिए ये काम करता है ऐसे लोग जो भारत के लोग हैं जो भारत के संविधान में यकीन रखते हैं कानून में यकीन रखते हैं विश्वास रखते हैं अपने देश की तरक्की चाहते हैं और चाहते हैं कि भारत दुनिया में महा सक्ति बने विश्व गुरू जैसा समराट असोक के समय था जैसा बुद्ध के समय था जब भारत की GDP दुनिया की GDP की 26% हुआ करती थी सारा वैपार हमारे यहां से चलता था और 12 यूनिवस्टियां जो फेमस थी वो हमारे यहां थी और जीवक जहां से पड़े थे वो जो तक्सला जो यूनिवस्टी है जहां सरीर का विज्ञान पड़ बनते थे जहां पुरी दुनिया के लोग आते थे उस गौरब साली बात उस गौरब साली इत्यास उस गौरब साली पहचान उस गौरब साली व्यापार और उस समय के महा भारत के सबसे बड़े समरठ असोख यानि कि सबसे उपर दुनिया में हम लोग रहे हैं ऐसा ही पहुँचे दुवारा से और सम्राट असोग का नाम पूरी दुनिया में फिर सम्मान से लिया जाए तो उसके लिए यह लेवग हैं उन्होंने ऐसा ठाना कि जो लोग सम्विधान में यकीन रखते हैं भारत में यकीन रखते हैं भारत वासियों में यकीन रखते हैं उनको सच और प्रियास कनने वालों में अधितर्भ लोग वो हैं जो समण हैं समण का मतलब है जो भगवान बुज्ध ने कहा था समण citation और बमण यानि के समण जो यही की आवाज यही के लोग रहे हैं और बमण जो बहारी आवाज बहारी लोग रहे हैं क्योंकि भगवान बुद्ध ने दोनों का ही कल्यान किया दोनों का ही उर्थान किया तो जो बमन लोग हैं हम उनकी बात यहां नहीं कर रहे क्योंकि वो साधन संपन है उनके पास में सब कुछ है भारत में और बहुत ज्यादा है हम समन लोगों की बात कर रहे हैं जिनकी वैसे भारत पूरी दुनिया में विस्व गुरू नहीं बन पा रहा है क्योंकि जब तक इन लोगों के पास सारे संसाधन सारी एजुकेशन, अच्छी हैल्थ, अच्छे मकान अच्छे संसाधन आने जाने के मोटर, कार, गाड़ी इनके बच्चों के लिए बड़िया एजुकेशन, बड़िया इनके लिए खाना बड़िया दवाई, बड़िया विवस्था और पूरी दुनिया में आने जाने का मौका नहीं मिलेगा तब तक भारत विस्व गुरू दुवारा से नहीं बन सकता क्योंकि समरठ्था सोग के समय सारी जनता समानता के आधार पे सभी को मौका मिलता था और सभी भरपूर काम करते थे, उस काम की वज़े से ही हम GDP का 26% यहां पैदा करते थे तो कर क्या रहें ये लोग, दरसल ये वो लोग हैं जिन्होंने अपने नेता पर, अपने लीडर पर चाहे वो सामाजिक रहा हो, चाहे वो राजनितिक रहा हो, चाहे वो आर्थिक नेता रहा हो चाहे वो सरकारी करमचारियों का हो चाहे प्रावेट करमचारियों का हो चाहे वो किसानों का हो चाहे वो मजदूरों का हो चाहे वो महिलाओं का हो चाहे वो छात्रों का नेता हो चाहे किसीने कोई वारिंटर या कोई दल या कोई सैना, आर्मी, ब्रिगेडियर, पैंथर, पार्टी, इस तरह का कोई संग्ठन बना रखा हो, समल संग्ठन की बात हो रही है, क्योंकि अधिकतर परेसानी समल संग्ठनों में हैं, तो हम यहां सिर्फ समल तरह के जो लोग हैं, उनकी बात कर रहे हैं, समल का मतलब भारत के, जो यहां समता की आवाज और यही की आवाज के लोग हैं, तो उन लोगों ने सभी अपने लीडर्स पे भरोसा किया, सभी लीडर्स जितने भी थे, चाए वो धंमिक लीडर हैं, या राजनिक लीडर हैं, उनकी बात को माना, सभी लोगों ने उनसे कहा कि यह बाबा या गुरु रविदास हैं या जो भी हमारे संत महापुरुस रहें उनकी बात है, तो उनकी बात को उन्होंने कहा और उन्होंने कहा कि संगत एक साथ आनी चाहिए, संगधन आना चाहिए, संग्धत होना चाहिए, बावा साब ने भी कहा कि संग्धत रहो, संग्धत रहने से democracy के अंदर आप अपनी बात को जोड़दार हिस्सेदार इसके साथ कह सकते हैं और आपको उसका फल देश में मिलेगा क्योंकि आपकी संख्या जादा होगी तो आपको जादा हिसा मिलेगा ये democracy का एक नियम है जितने जादा लोग उतनी जादा बात आपकी मानी जाएगी संख्या बल उतना जादा होता है तो सभी लोगों पर यकीन किया और बावास आपके बाद में 1956 से लगातार यकीन करते आ रहे हैं बहुत तरह के लोग आए बहुत तरह के लोग गए सब ने यकीन दलाया कि हम आपके वैलफेर के लिए काम करेंगे और लोगों ने अपनी जेव से अपने तनमन से अपनी महनस से पैसा दिया उनके जंडे उनके डंडे लेके खड़े रहे उनके सपोटर रहे मरने मानने के लिए उनके लिए त्यार रहे उन्होंने जहां कहां माम मीटिंग के लिए आए जैसे उन्होंने कहा वैसे बात मानी और सब कुछ वो किया जो लीडर्स ने कहा मगर लीडर्स में एबिलिटी नहीं थी इस बात की के वो संग्डित या और्गनाइज कर सकें इसलिए उन्होंने हमको तो कहा के संग्डित हो जाईये, संग्डित हो जाईये और हम उनके नीचे संग्डित हो गए, मगर उन्होंने अपने आपको हजार टुकडों में बदल लिया, उनका एगो समस्या हो सकती है, उनकी person समस्या हो सकती है, उनकी कोई रोजी रोटी की समस्या हो सकती है, उनकी कोई रिस्दारी की समस्या हो सकती है, उनकी कोई आपस में दुस्मनी हो सकती है, मगर इन सब बैर भावों से और इन सब अग्यानता से हुआ ये कि जो बावा साव लेके आये थे, वो इन लीडर क की आँखों के सामने इन नेताओं की आँखों के सामने इन धंमिक नेताओं की आँखों के सामने इनके हाथ से उनकी सहमती से इनकी आँखों के सामने गया यानि कि जब इत्यास लिखा जाएगा तो ये बात लिखी जाएगी कि हजारों संग्ठन दे बावा साब के और बावा साब की लाई हुई जो सहुलियत और जो मौका थी भारत के लोगों के लिए उसको बचा नहीं पाए और वो चला गया इन नेताओं के होते हुए क्योंकि ये संग्ठत होना जानते नहीं ये दरसल तूटना जानते हैं एक संग्ठन जो 1978 में बना था सामाजिक वो किसी के नाम स नहीं था तो वो एक सामाजिक संग्ठन था एक था मगर लोगों ने अपने मतलब और अपने स्वार्थ के लिए उन्होंने हमारा कोई फायदा नहीं देखा यानि हम जो भारत के लोग हैं जनता है हमारा कोई फायदा नहीं देखा अपने फायदे अपने एगो अपने एहम के लिए गुटवाजी की और वहां से संठनों को एक के दो, दो के चार, चार के आठ 26 बताते हैं आज की डेट में और भी जादा है, छोटे छोटे टोड़े बहुँ जादा है, और ये सारे ही जब रात को सोते हैं तो प्रधान मंतरी की सपत लेके सोते हैं यानि ये सपने में प्रधान मंतरी बनते हैं सारे के सारे, और प्रधान मंतरी से बनने, कम बनने की निए कोई सागी नेता तयार नहीं है इनके बहुत छोटे छोटे टुपडे हो चुके हैं, इनके पास ना आदमी हैं ना कुछ हैं और जिन लोगों ने इन पर भरोसा किया इसलिए कि ये मेरा रिस्तदार है या या ये मेरा जानकार है या ये मिठी-मिठी अच्छी-ची बात करता है या ये कर लेगा ऐसा यकिन दलाया है तो सीधे साथे लोग जो उनके साथ गए उन्होंने कभी उनसे कोई प् फाइदा दोगे या कैसे समाज को फाइदा दोगे या कैसे बाबा साब जो लेके आए उसको बचाओगे भी और आगे बढ़ा होगे भी ये प्रसंद किया नहीं ऐसा नहीं है कि सबने प्रसंद नहीं किया कुछ लोग जागरुक थे उन्होंने प्रसंद किये तो उनका हश्र यह हुआ कि उनको निकाल दिया गया, उनको हटा दिया गया और वो मायूस होके बैठ गये, उन्होंने समझदार यह दिखाई कि उन्होंने नया संग्ठन बनाने की कोई अपनी महनत नहीं की, क्योंकि वो जानते थे कि एक संग्ठन और बना के एक टुकड़ा और हो जाएगा फाइदा होगा नहीं तो ऐसे जितने भी लोग थे चाहे वो धम्मिक हैं यानि जो बाबा साब का 1956 में जो धम्म दिया था धम्म के भी हजार अटुकड़े हैं चाहे वो धम्म में मायूस हुए लोग हैं चाहे वो सामाजी के जो बाम सिर्फ जैसी संस्था या जो और संस्था बनी हैं उनके बिखरे हुए लोग हैं तूटे हुए लोग हैं मायूस लोग हैं या जो राजनीती से बिखरे हुए लोग हैं तूटे हुए लोग हैं या जो ये दन, लवल, सेना, संता ये जो पैंथर पार्टी ब्रिगेडियर ये सब जो वरिंटर फोर्स इसके जो लोग हैं या जो आर्थिक परिसाने से जूरते हुए आर्थिक लोग हैं या जो सरकारी करमचारियों के लोग हैं क्योंकि सरकारी करमचारियों के तो आँखों के सामने से सरकारी डेपार्टमें तो मायूस लोग हैं या वो लोग हैं जो सब कुछ महनत करने के बाद मैं जब नहीं देखा कि result नहीं आ रहा है तो वो चुपचाप बैठ गए ऐसे जितने भी लोग हैं उन्होंने एक वार फिर सोचा कि नहीं आदमी आता है जाता है प्रयास नहीं छोड़ना चाहिए तो ऐस इसे लोगोंने आपस में इखटा होने का process स्टार्ट किया लगबग तीन साल हो गए और तीन साल में काफी सारे लोग इस सोच के आगे कि नहीं हमको इखटा होके एक वार फिर महत करनी चाहिए हमें किसी भी हलत में बावा साब ने क्योंकि बावा साब अकिले थे तो दम मा इसी छोड़के एक बार फिर महत करनी चाहिए तो वो लोग इखटे हो रहे हैं किस वीदा प्यूपिल में आगे ये वीदा प्यूपिल कोई ऐसा संग्ठन नहीं है जहां पद बढ़ते हों या जहां पोश्टें बढ़ती हों यहां तो आप में काम करने की छंता कितनी है ज फल खाएगा सोहनलाल वो यहां नहीं चलता ऐसा भी मत सोचिए कि हम यहां कोई गुट बनाके इसको तोड़के ले जाएंगे क्योंकि आप अगर ऐसा कुछ सोचेंगे तो आप अकेली ही रहेंगे फिर आप समण समाज के द्रोही हो जाएंगे समण द्रोही आपका नाम गो क्षश्खrovsk초 है क्योंकि सभी परिपक लोग हैं और सभी जानकार लोग हैँ तो यह जो पोस्टएं आपके पास आती हैं इनमें कोई न फोनन नम्बर होता है क्योंकि सभी लोग इंडिपंडेंट होके और एक साथ होके ये एक बहुत बड़ी बात है कि जैसे बहुत सारी नदियां अलग-लग बहती है और सब एक साथ मिल भी जाती है ऐसे ही हर व्यक्ति अलग-लग आपको मिलेगा काम करेगा मगर वो वीदा पिपल का ही होगा आप भी उसमें जुड़ सकते हैं तो जुड़ने के लिए यहाँ कोई फारमर फीस तो है नहीं कोई भी व्यक्ति अगर आपको लगता है कि यह किसी का फोन नमबर समण समाज का आज के अंदर आया है आप उसे बादचित कीजिए आप अगर ठीक ठाक होगे वो अगर ठीक ठाक होगा आपका मन मिलेगा काम आगे बढ़ जाएगा और डे बाई डे यह बढ़ रहा है इसलिए समण समाज के अंदर कोई ऐसी नीती नहीं है कोई ऐसा फिक्स पैटर्न या फिक्स पर्राम नहीं है कि पहले से ही साचे में ढालके पर्राम बना दिया है आप यह समझेंगे जैसे भग्नवान बुद्ध ने संग बनाया था तो उन्होंने संग की कोई रूप रेखा नहीं बनाई थी उन्होंने कोई संग के नियम शुरू में नहीं बनाया थे कोई विने पिटक नहीं बनाया था उन्होंने उन्होंने तो सिर्फ पढ़ाना स्टार्ट किया काम करना स्टार्ट किया लोगों को अच्छा लगा, लोगों को फायदा हुआ, लोग जुणने लगे, संग बनने लगा और जैसे जैसे उसमें परेशानी आती गई, वैसे वैसे विने की नियम बनते गई, एक साथ नियम नहीं बने और जो गोल था, जो अचीब था, उस समय के साथ से, वो ये था कि आप अपनी सारी बराई छोड़ें, और सारी बराई छोड़ते अच्छा या निकल आती हैं, वैसे ही यहाँ भी एक natural process है, कि आप जैसे जैसे आप इखटे होते चले जाएंगे, वैसे वैसे natural ही आपके सिस्टम बना लेंगे, यानि कि पहले से कोई सिस्टम बना के त्यार नहीं किया गया है, सिस्टम जैसे जैसे आते जा रहे हैं लोग, वैसे वैसे सिस्टम evolve होता जा रहा है, अपने आप बनता जा रहा है, जैसी जैसी requirement आती जा रही है, वैसे वैसे चीज़ें solve होती चली आ आपजेक्टिव उद्देश से एक ही है प्रिणाम हमको एक ही चाहिए कि हम भारत को दुबारा से बहुत विसाल और महा भारत जैसा सम्रद्ध असोक के समय का जो देश है उसे बनाने के लिए महत करने के लिए हम सब लोग तयार है क्योंकि अगर भारत सम्रद्ध होगा तो ज घर भी होगा कोई फैक्ट्री भी होगी कोई इंड्श्टि भी होगी सामोई को रूप से जैसे जैसे आएंगे वैसे वैसे समस्या सौलव होती चले जाएगी और सबको संसाधन मुहिया एक दिन हो जाएंगे भारत फिर दौ़ारा से विस्व सक्ति बन जाएगा एक देश फ्यृष मेंक राश्ड प्रेम दुवारा से आ जाएगा तो अगर आप देस्ट प्रेमई है राश्ट प्रेमई है आप भारत को आगे बढ़ाना चाहते हैं और आप समण हैं समण इसलिए हैं क्योंकि समस्या सारी के सारी समण महीं हैं समण ही गरीब हैं समण के पास ही एजुके सम नहीं है समण के पास ही कोई ऐसी ताकत नहीं है कि वह समीधान में जाके वैलफेर कर सकें अपना या देश में जितने भी लोग हैं वह सबको सम्रद और सुक्षाली रख दे दे जो हक अधिकार उन्हें जादा रखे हुए है एक मनुस्य का जितना अधिकार है उतना सभी को मिलना चाहिए ऐसा समिधान कहता है ऐसा ही प्रकृति कहती है ऐसा ही नियम कहता है इसलिए इस वीदा पीपल में या हम भारत के लोग में अगर आप इक्षा है इसमें जु व्यक्ति आपको जो वीदा पीपल का है वो सवाल जवाब देता है आप संतुष नहीं है तो कोई और देगा कोई और नहीं तो कोई और देगा और आपके सवाल जवाब से अगर मालो ऐसा लगता है कि कोई कमी रह गई है तो वीदा पीपल के लोग इतने लिबरल हैं कि वो त centralized system या कोई ऐसा कोई लीडर नहीं है नहीं इसके अंदर को लीडर बनाने की पिक्रिया है सारे ही इसके अंदर काम करने वाले लोग हैं जो भारत को बहुत विसाल तरीके से तरकी में दिखना चायते हैं विस्व गुरू जैसे के हमारे विस्व गुरू भंगवान बुद्ध ह क्योंकि पूरी दुनिया में भारत की जो छवी है वो बुद्ध से जानी जाती है अगर आप कहीं जाएंगे तो लोग कहेंगे कहां से आए हो भारत से तो वो कहता है अच्छा बुद्ध के देश से तो आपको आधी जो इज़त है वो सिर्फ बुद्ध के नाम से मिल जाती हैं मगर आपको आदी इज़त इसी बास से मिल जाती है और कहीं आपने कह दिया कि मैं बुद्धिष्ट हूं बुद्ध का फॉलोवर हूं तो सो परसेंट एनरजी मिलती है और खाना आपको फिरी मिलता है उनकी आवशक्ता है आईए आपका स्वागत है आकर देखिए धन्यवाद आपका स्वागत है आपका स्वागत है आपका स्वागत है